मुझे पता था कि मुझे डक्की भाई के सेटप टोर पे रियाक्ट नहीं करना चीए क्योंकि जब से मैंने किया है मुझे सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट आ रहा है राज अभी तुम्हें भी सेटप टोर बनाना पड़ेगा और अब हाल ऐसा है कि पाकिस्तान सुपर लीग PSL नहीं कॉमेंट किया है We want your Setup Tour now Hurry up आपको यह देखके लग रहा होगा कि मैं कुछ मजाग कर रहा हूँ या फिर यह Fake एकaunt होगा नहीं यह Actual verified account है पाकिस्तान सुपर लीग का पहले तो देखके मेरे को विश्वास नहीं हो रहा था कि PSL मेरा चैनल देखता है और देखता भी नहीं फैन है PSL is a fan of brain chow reactions setup tour देखना चाहते हो लोग तो अभी PSL को कैसे मना कर सकता है तो लेगन एक warning देना चाहता हूँ आप लोग अगर expect कर रहे हो कि मेरा setup tour ducky by की तरह epic होगा बहुत ही जबरदस्त होगा तो नहीं होने वाला क्योंकि मैंने तब ही आप लोग को वान किया था कि मेरा setup ducky by के आसपास भी नहीं है बहुत ही middle class setup है तो expectations बहुत ही कम कर लो और अभी देखता है मेरा setup tour ओके तो start करता है उस जगह से जिसको आपने हजार बार देखा होगा मेरे हर वीडियो का background होता है लेकिन यहाँ पर भी छोटा सा secret है अगर camera को आप थोड़ा सा उपर करोगे तो आपको पता चलेगा कि मैं कितना बड़ा कंजूस हूँ क्यूंकि मैंने wallpaper सिर्फ यहां तक लगा है क्यूंकि आपको camera में सिर्फ यहां तक दिखता है तो पैसे बचाने के लिए गंदा tactic यूज किया एनिवेस आप लोग ने यह वाला व्यू तो बहुत बार देखा हुआ है अभी देखता है कि मुझे क्या दिखता ह जब मैं videos पर react कर रहा रहता हूं तो सामने camera लगा होता है और यह माइक टेबल के ऊपर और इस monitor पर मैं जो videos पर react कर रहा हूं उसको चलाता हूं अभी फिलाल यह पर इरफान जुने जो का latest video चल रहा है यह सेकंड मॉनिटर बकवास यह मॉनिटर अच्छा है हाई रिफ्रेश रेट 165 हर्ट का गेमिंग मॉनिटर है सेकंड मॉनिटर भी अच्छा ले सकता था लेकिन वो मूड नी हो रहा था मुझे जब आप इस setup के पीछे जाते हो पर बहुत ही अजीब पर पीच्छे को रखा हूआ है तो मेरा टेबल इतना छोटा सा है कि मुझे ए पीसी रखने के लिए जगा ही नहीं ता कबिनेट को रखने के लिए तो मैं पीछे एक छोटे टेबल पर रखा हूआ तो यह है मेरा PC, इसमें है RTX 3070 जो बहुत ही मुश्किल से मिला, I think यही सबसे expensive है मेरे पूरे computer में, वैसे मैं सारे prices पाकिस्तानी रुपीज में बोलना वाला हूँ, क्योंकि 70% of my audience lives in Pakistan, यह जो पीस है, ग्राफिक कार, यह अकेला 1,45,000 रुपीज का है, पूरा जो total cost है, इस PC क I think 2,70,000 रुपीज कुछ है, उसमें more than half graphic card का है, 16GB RAM है, और Ryzen 3600 का CPU है, एंड जसे, काफी अच्छा है, colors change कर सकता है, सिर्फ यह बटन दबाने से, lighting change होता है, RGB, मैं usually blue पर रखता हूँ, मैं अभी आप लोग को cinematic shot दिखाने की कोशिश करूँगा, शायद मुझे कोई epic music लग देना इच्छी है, ऐसे keyboard और mouse बहुत ही पकवासा है, यह keyboard मेरे पास I think 10 साल से, पुराना PC में भी keyboard उसकरता था, बाकी लोग के पास RGB keyboards होता है, या फिर wireless keyboards होता है, मेरे पास पुराना सा keyboard है, और यह mouse भी बहुत ही सस्ता, और यह पाकिस्तानी रुपीस में पाकिस्तानी पांसो का होगा, तो overall मेरा setup around 4 लाग पाकिस्तानी रुपीस का होगा, यह monitor 25,000 का होगा, यह camera around 80,000, यह mic काफी expensive है, road video mic pro, यह actually मैंने क्यों लिया था बता, यह Irfan Juney Joe और मुरू जैसे vloggers use करता है, और मैंने सोचा था मैं भी किसी दिन vlogger बनूँगा, तो basically मैंने यह बड़ा स माइक उठा लिया, उनको copy करके, फिर मैंने कभी vlogging किया है, तो यह waste हो गया, इसा सस्ता माइक मैं ले सकता था, लेकिन यह mic, I think around 60,000 रुपीस का है, तो yeah, overall मेरा 4 लाग का setup हो गया, और क्या दिखा सकता हूं आप लोगों, यह है, मेरे कुछ trophies, इसमें जादा तर academic trophies है, मु सब मिला है, और क्या दिखा सकता हूं आप लोगों, यह मेरा bed है, यहाँ पर मेरा laptop बढ़ा हुआ, यह Acer Nitro 5 है, यह gaming laptop है, इसका price around 1,5,000 पारकिस्तानी रुपीस है, तो आप लोग मेरा bed देख सकते हूं, वैसे यह मैं ऐसा white, यह जो cushion लेके नहीं सोता, यह बस मेरी मॉम न तो, actually मैं इसके साथ नहीं सोता, okay हमें बस, हाँ, आप लोगो LED लाइट्स दिख रहा होगा, मुझे यह बोलते हूं शरम आ रहा है, लेकिन यह LED लाइट्स है, यह मैंने टिक्टॉकर से इंस्पार होके लगा था, क्यूंकि टिक्टॉक इतना जादा popular हो रहा था, मुझे ए एक से बढ़ करें क्रिंजी कॉंटेंट मेरे तरफ से देखने मिलता है, हम लोग बच गया उससे, okay तो, यह मेरा फोन है, आइफोन 11 आई है, वैसे मैं आइफोन 12 लेने का सोच रहा था, लेकिन इतना खास नहीं लगा मुझे, और यह मेरा हेड़फोन है, जो मैं रेगुलर हैंज फ्री है, यह एक्शली जिम के टाइम, जिम के टाइम यूज करता हो या फिर घर पे भी वर्काउट करता हो, यह है पी ट्रॉन का ब्लूटूथ हैट से यह एक्शली नेक के अराउंड जाता है, तो एवन एक्सरसाइस करते हो, कि गिर नहीं जाता हूँ, और आपको यह पर एक पीपर, पीस ओफ पीपर दिख रहा रहेगा, यह मेरे डेली गोल्स है, मैं एक्सरसाइस करना चाहता हो, 15,000 स्टेप्स चलना चाहता हो, और मेडिटेशन करना चाहता हो, मुझे यह चेकलिस्ट इसले बनाना पड़ा, क्योंकि मैंने घर बैटे-बैटे बहुत गेन कर लिया था, इंडिया में कोरोना विरस बहुत जादा चल रहा है, जिम्स बंद है, तो मैं जिम में रेगुलर्ली जाता था, मैं बहुत अच्छे शेप में था, लाइक लास्ट यर तक, अल्मोस्ट अब्स भी था, मुझे लेकिन जब से लॉकड़ाउन लगा है, इस चाहद exercise कर लो, इसलिए मैंने वो लिस्ट बनाया, यह है मेरा setup, पीछे bedroom, सामने studio, I know, डकी भाई जैसा epic नहीं है, लेकिन मेरे पास डकी भाई के जितना subscribers भी नहीं है, बट मैं बिलकुल complain नहीं कर सकता, क्यों कि जितना प्यार आप लोग ने मुझे दिया है, unbelievable है, मैंने सो comment का reply नहीं कर पाता, लेकिन I try my best, I think मैं at least 50% comments रीड करता हूँ, सबके reply नहीं करता, लेकिन मेरा कोशिश रहता है कि सबके comments रीड करू, and I really, really appreciate it, आप लोग को लगता होगा कि मुझे 1000 comments आता है, तो फरक नहीं बढ़ता होगा, but आज के दिन भी जब आप लोग comment करते हो, आ आप लोग को पसंद आ रहा है videos, और वो एक motivate भी करता है मुझे कि और भी content बनाता रहो, तो just stay awesome, मैं आप लोग को कुछ improve करने के लिए नहीं बोल सकता, क्योंकि आप लोग seriously already best हो, तो बस ऐसे ही प्यार बनाए रखना, and I'll try कि मैं अपना content को थोड़ा और improve करू, so yeah, thanks for this amazing gift, 500k subscribers, and I'll see you next time, bye bye